Hello friends, welcome to my channel. ये देख रहे हैं, ये थुनबर्गिया है और ये थुनबर्गिया कहो चाहे थुनबर्जिया कहो, इस तरह से ट्रम्पेट जैसे फूल आते हैं इसमें और पत्तियाँ भी बहुत सुंदर लगती हैं इसकी, डिज़ाइनर पत्तियाँ हैं। और अब इसमें फ्लावरिंग कई दिनों से हो रही है, करीब पंद्रह दिन लगभग हो गए हैं। जैसे स्प्रिंग सीज़न जैसा मौसम हो रहा है तब इसमें फ्लावरिंग हो रही है। वैसे तो इसमें क्या कहते हैं, अब मार्च में भी फ्लावरिंग होगी, जब फरवरी मार्च स्प्रिंग सीज़न होता है तब तब भी फ्लावरिंग होगी। मगर अब ढेर सारी कलियाँ भी आ रही हैं, ढेर सारे फूल खिल रहे हैं और सुबह को खिलते हैं, शाम तक ये झड़ जाते हैं। तो ये इनका माइनस पॉइंट है। चलो फिर भी अच्छे लगते हैं देखने में, पर्पल कलर है, बहुत सुंदर है ये कलर। तो ये मैं साथ में अस्सी या नब्बे रुपये का लेके आई थी नर्सरी से। तो उस समय तो फूल नहीं दिए थे, बाद में फूल दिए थे। अब अब इसमें फूल शुरू हो गए हैं। अब इसमें मैंने इस तरह से अपना गार्डन वेस्ट जो है, किचन वेस्ट जो है, मैंने इस तरह से भर के रखा था। तो अब इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। और मैं अक्सर ही थैली ला के रख देती हूँ, क्योंकि कंपोस्ट बिन भर जाती है तो हमें टाइम ही नहीं मिलता है इतना कि हम इन्हें कंपोस्ट में बनाएँ अलग अलग जगह भी नहीं होती इतनी, तो हम क्या करें कंपोस्ट बनाने के लिए। तो मैं इसी तरह से थैलियों में भर भर के रख देती हूँ और जो भी इसका न्यूट्रिएंट रहता है वो निकलता रहता है और इसे मिलता रहता है। और ये काफ़ी हेल्दी हो गया है, काफ़ी काफ़ी बड़ी ब्रांचें हैं। इन्हें आप कटिंग से लगाना चाहें तो आप कटिंग से भी लगा सकते हैं। इस तरह की ब्रांच नहीं लेनी है, इस तरह की सेमी वुड जो लकड़ी की तरह होती है कलर की, वो लेनी है। ग्रीन वाली या जो ब्लैक वाली नहीं लेनी है, क्योंकि वो नई ब्रांचें हैं, पुरानी ब्रांच लेनी है। और कटिंग से तैयार कीजिए, बहुत ईजिली कटिंग से प्लांट तैयार हो जाते हैं। और <clears throat> इसमें आप फर्टिलाइज़र आप गोबर की खाद दे सकते हैं और साल में एक बार रिपोर्टिंग कीजिएगा, क्योंकि ब्रांचें काफ़ी लंबी लंबी ब्रांचें होती हैं और ये वाइन है तो इस वजह से इसकी ब्रांचें भी बढ़ती हैं, उस हिसाब से इसकी जड़ें भी बढ़ती हैं। तो जड़ें काफ़ी इसमें ग्रोथ कर गई, तो इसमें रिपोर्टिंग ज़रूरी होती है। मैंने इसे छोटे से बड़े पॉट में लगाया है, ये सोलह इंच के पॉट में लगा हुआ है और अब कलियाँ भी आ रही हैं खूब ढेर सारी। देख रहे हैं आप ये कितनी छोटी छोटी सी कलियाँ आ रही हैं। पर एक चीज़ मैंने नोटिस की है, ये इस तरफ हमारी छत की तरफ नहीं आ रही है, ये बालकनी की साइड में उधर लटक रहा है जो, उसमें ज़्यादा कलियाँ और ब्रांचें आ रही हैं। इसे तेज़ धूप नहीं चाहिए, पता नहीं क्यों इस साइड में धूप बहुत तेज़ लग रही है, इसलिए देखिए ये भी पीछे की साइड ही खुला हुआ है। मैं नीचे से इसका वीडियो बनाऊंगी तब आपको दिखाऊंगी। तो ये नीचे की साइड से ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग हो रही है, ऊपर की साइड फ्लावरिंग नहीं हो रही है इतनी। तो इसे शेडी, थोड़ा सा सेमी शेडी एरिया है, अब इधर धूप पड़ती है तो इतनी तेज़ काफ़ी अच्छी धूप पड़ जाती है इधर, तो इधर नहीं धूप में खिल रहे हैं, पीछे की साइड में फूल खिल रहे हैं। तो इसे थोड़ा सा ऐसा एरिया दीजिए जहाँ पे थोड़ा सा सेमी शेड पार्शियल शेड हो तो अच्छा रहता है, तो ध्यान रखिएगा। और लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहिएगा, चाहे आप लिक्विड दें या फिर आप सॉलिड। अब इतनी ब्रांचों में इतनी उसमें सॉलिड तो दे नहीं सकते हैं। जैसे ही मैंने ये पॉली बैग रखी है, इसमें कितनी कलियाँ कितनी कलियाँ आने लगी हैं, ढेर सारी कलियाँ आ रही हैं। फूल भी रोज़ ही खिल रहे हैं। मैं रोज़ अपने जीने में पड़े हुए देखती हूँ, इधर तो नहीं, उस साइड में ही खिल रहे हैं, तो उधर ही जीने की तरफ उधर से ही ये दिखाई पड़ते हैं काफ़ी, तो उधर ही गिरते रहते हैं। पूरी जीने में चार पाँच चार पाँच फूल गिरे पड़े मिलते हैं, क्योंकि डेली खिलते हैं, डेली झड़ जाते हैं। इस साइड में, इस साइड में देखिए कलियाँ कितनी हैं, इधर कलियाँ बहुत हो रही हैं, फूल भी इधर खिल रहे हैं। तो नीचे की साइड में जो दिखते हैं, मैं कई दिनों से सोच रही थी इस पर वीडियो बनाने की, पर मैं वीडियो बना नहीं पा रही थी, आज मैंने वीडियो बनाया है। तो अब ये खूब अच्छे से खिल रहे हैं। इस समय सभी में फूल खूब खिल रहे हैं, इधर अपराजिता में भी फूल खिल रहे हैं, उधर सभी मतलब समर वाले, विंटर वाले सभी में फूल खूब अच्छे से खिल रहे हैं और बहुत सुंदर लग रहा है। गार्डन भरा भरा सा लग रहा है अभी, तो अच्छा भी लग रहा है। हाँ, अगर सीड से ग्रो किए हुए विंटर के तो उनमें नहीं आ रहे हैं, मगर जो हम मार्केट से ले आते हैं उनमें फ्लावरिंग खूब अच्छे से आ रही है। प्लांट मार्केट से बनी बना ले आए तो उनमें खूब फूल आ रहे हैं। तो देखिए इस तरह से सोलह इंच का ये पॉट है, इसी में मैंने ये पॉली भर भर के मैंने अपना किचन वेस्ट, चाय पत्ती वगैरह जो जिसमें मिक्स होती है वो मैं भर के रख देती हूँ। और अभी काम काफ़ी फैल रहा है, सभी मैं खाद थोड़ी थोड़ी दे ही रही हूँ, गोबर लेके आती हूँ, गोबर की खाद थोड़ी थोड़ी डालती रहती हूँ। ये मैं नीचे से दिखाती हूँ मैं आपको, नीचे की साइड में किस तरह से है। ये कलांचे वगैरह यहाँ लगा रखी हैं, थोड़ा सेटअप और करूँगी। ये मैंने बिजली लगा रखी है यहाँ पे। अब मैं नीचे की तरफ दिखाती हूँ, नीचे की साइड से जाके कि किस तरह से आप यहाँ पर फूल खिले हुए हैं। देखिए यहाँ पे इस तरह से, इस तरह से यहाँ पे फूल खूब खिल रहे हैं। कलियाँ इधर काफ़ी आई हुई हैं, रोज़ आना खिलते हैं फूल और रोज़ आना गिरते हैं। तो इधर धूप कम आती है, तो इसलिए मुझे लग रहा है इधर धूप की साइड में ये नहीं खिलते हैं इतने, जितना इधर खिलते हैं। ये बंदर ने तोड़ दी है शायद में ब्रांच, मुझे पता होती तो मैं लगा देती कटिंग, पर ये साइड में अंदर पड़ी हुई थी, दिखाई नहीं दी मुझे। तो ये देखिए यहाँ से इस तरह से फूल खिल रहे हैं, काफ़ी कलियाँ भी आ रही हैं, छोटी छोटी सी कलियाँ आ रही हैं, कुछ बड़ी हैं, छोटी हैं, कुछ खिलने वाली हैं। तो इसे मुझे लगता है थोड़ा सा पार्शल शेड अच्छा लगता है, छाया अच्छी लगती है, इससे ज़्यादा तेज़ धूप पसंद नहीं है, क्योंकि पूरी गर्मी निकल गई, इसमें कोई फूल नहीं आया। अब फूल आने शुरू हुए हैं और काफ़ी फूल आ रहे हैं, करीब एक महीना हो गया है फूल आते आते, तो खूब अच्छे से फूल आ रहे हैं। जब से मौसम ठंडा हुआ ना तब से इसमें फूल काफ़ी आने लगे हैं और अब तो काफ़ी आ, आ रहे हैं। देखिए कितनी कलियां बन रही हैं, नीचे की साइड बहुत ढेर सारी कलियां बन रही हैं, ऊपर की साइड में नहीं बन रही है, नीचे नीचे बन रही है। तो इसका मतलब ये इसे यहाँ पे देखिए छाया लग रही है, हल्की सी धूप आ रही है, छाया ही छाया रह रही है, तो इस वजह से ये तो यहाँ ये अच्छे से चल रहे हैं। तो इधर इतने फूल नहीं आ रहे हैं, पीछे की साइड खूब फूल आ रहे हैं। तो इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र दीजिए, सरसों फली का दीजिए, या फिर आप रिपोर्टिंग भी एक साल में एक बार कीजिएगा। मैं स्प्रिंग सीजन में इसकी रिपोर्टिंग करूँगी।
रिपोर्टिंग भी बहुत ज़रूर हो जाती है। मैं बड़े पॉट में ही लगाऊँगी इसे अब, या तो इसकी रूट प्रूनिंग करूँगी या फिर इसे रिपोर्ट करके बड़े में लगाऊँगी। फ्रेंड्स, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। इसे गर्मियों की तेज़ धूप से बचा कर रखिए, सारी पत्तियाँ झड़ जाती हैं जब बहुत तेज़ धूप पड़ती है और बहुत जब पाला वगैरह पड़ता है तब भी इसके पत्ते झड़ जाते हैं बुरी तरह से। तो अब ये दिसंबर में इसकी सारी पत्तियाँ झड़ने लगेंगी तो कोशिश कीजिए ऐसी जगह लगाने की जहाँ इसे धूप मिले और ऊपर से क्या कहते हैं कोहरा ना पड़े इस पर। मगर ऐसा स्पेस नहीं हो पाता है हम लोगों के पास में, तो इसके चाहे तो इसके ऊपर कुछ कवर अप कर दीजिए, इसे ढक दीजिए तो भी अच्छे से ये चल जाएगा। तो फ्रेंड्स, नई जानकारी के साथ नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। तब तक गार्डनिंग करते रहिए, खुश रहिए। Bye bye friends.